गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं हूँ शत्रु अमरावती महाराष्ट्र से और वेलकम है आपका अपने चैनल Gardening With Usha पे। तो ये देखिए कुछ एक महीना पहले ये सारे कैलेडियम लगाए थे जिन पे सिर्फ एक पत्ता था। उसके बाद वो तो पत्ता झड़ गया, लेकिन बल्ब इतने मैच्योर्ड थे कि देखिए इसके लीव जो है ना, एक एक मेरे तीन हाथ के पंजे बैठ जाएंगे, इतने बड़े ये लीव्स है कैलेडियम के। और ये सारे थाईलैंड वैरायटी है और जिसे जंबो कहते हैं ना, इसमें भी जंबो वैरायटी होती है। तो ये सारे वैसे ही है, बिल्कुल बिग बिग साइज़ के ये जो पत्ते हैं ना, बहुत ही खूबसूरत दिख रहे हैं और कलर भी इनका चेंज हो रहा है क्योंकि जैसे हमारे यहाँ बिल्कुल कंटिन्यूसली बारिश शुरू है और बारिश की वजह से यानी क्लाइमेट के हिसाब से भी इसके कलर चेंज होते रहते हैं, जो आप सबको यहाँ पे दिख रहे होंगे। और यहाँ पे रखे हैं सारे एग्लोनिमा। तो देखिए ये एग्लोनिमा जो है कुछ कॉमन वाले हैं और ये कुछ मैंने ऑनलाइन परचेस किया था। ये कुछ रेड जो है, ये दो कलर जैसे मैंने कहा था कि ये सेम कलर है, तो मैंने दो दो प्लांट मंगवाए थे एक ही कलर के, क्योंकि ये कलर ज़्यादातर मिलता नहीं है, तो ऑनलाइन मैंने यही परचेस किया। और इसके पहले भी मैंने एक सेट परचेस किया था जिसमें सारे कलर थे, वाइट, पिंक और बाकी भी। और ये जो कैलेडियम है तो ये एक पॉट में देखिए इस तरह से कुछ मुझे तीन इसमें लगे हुए जो प्लांट थे वो आए थे। और देखा जाए तो एक ही इसका प्लांट जो है ना कुछ 1300-1400 का प्लांट है, तो इस वजह से ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली वैरायटी है। तो ये आपको ज़्यादातर मिलती ही नहीं। और इसमें से ये कुछ सारे कलर हैं। तो अभी जो पत्तों के कलर दिखाई दे रहे हैं ना आपको, तो ये कलर इनके ओरिजिनल कलर नहीं है। जब कुछ क्लाइमेट चेंज होगा तो ये कुछ अलग ही निखर आएंगे। तो इस तरह से अभी आपको ग्रीन लग रहा है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा यूनिक कलर है। जैसे जैसे इनके कलर चेंज होते जाएंगे मैं आपको इसका अपडेट देती रहूँगी। और उसके बाद यहाँ पे देखिए अभी मैंने कुछ कैलेडियम यहाँ पे अच्छे से देखिए इसको सपोर्ट वगैरह देकर, फर्टिलाइज़र देकर, यानी मंथ हो गया है इसको, जैसे लगाया था उसके बाद इसको कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं दिया था। तो कल जैसे मुझे वक्त मिला, सैटरडे था, तो सब इनको मैंने खाद दे दी है। और उसके बाद कुछ लकड़ियों का सपोर्ट देकर इनके जो पत्ते हैं वो खड़े किए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। अभी देखिए बिल्कुल एक ऐसा बिखरा हुआ नहीं लगता। और एक ये नया कलर जो मेरे ये पिछले साल का है, और यहाँ पे कुछ और भी नए नए कलर अभी आ रहे हैं बाहर निकल के। तो ये भी ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत कलर है। और इसमें अब आप देखेंगे ना तो हो सकता है इसके कलर में शायद शॉर्ट वीडियो होगा, तो जैसे कलर चेंजिंग वीडियो बनाऊंगी, लेकिन वही के मोबाइल में स्पेस नहीं होता, इस वजह से ये सारे काम हो नहीं पाते। और ये रेड कृष्ण कमल है, इसमें देखिए यहाँ पे पूरा बिखरा हुआ है। और ये देखिए ये वाला भी, इसको मैंने बड़ा सा पॉट दिया है, ये छोटे पॉट में था, जैसे फोर इंची पॉट में था। और ये सारे यहाँ पे बुशी जो प्लांट है ना वो मैंने एक जगह पे ऐसे रख दिए हैं, और कुछ बिग साइज़ के। और ये देखिए इसका पत्ता कितना प्यारा है। सबसे पहले ये ग्रीन वाला था और इसने पूरा रेड कलर लिया है। तो बस ये बहुत ज़्यादा कलर चेंज करते हैं, जैसे कि आप देख रहे हो, जो एकदम वाइट दिखता है बाद में एकदम डार्क रेड हो जाता है, कुछ ऐसा ही चल रहा है अभी।
और इसमें से ये भी एक है और ये पिछले साल का ही मेरा प्लांट है, इसका छोटा सा मुझे मिल गया था, एक सेलर ने गिफ्ट दिया था। उसके बाद इसके ज़्यादा तो ग्रोथ नहीं हुई, एक दो कैलेडियम के जो बल्ब थे वो कहीं मिस हो गए मेरे। और यहाँ पे अभी तो बहुत ज़्यादा बिखरा हुआ है गार्डन, जैसे कि मैं हमेशा बताती हूँ, क्योंकि बारिश ही इतनी ज़्यादा हो रही है। और जो गुलदाउदी की कटिंग लगाई थी ना, तो इसकी तो मैंने पिंचिंग यहीं पे कर दी है और इसको अभी मुझे दूसरे पॉट में भी लगाना है, तो ये सारे काम मुझे करने हैं। और यहाँ से अभी मैं यहीं पे पिंचिंग कर रही हूँ। तो सारी जो कटिंग थी वो मैंने लगा ली है और ये सारे मदर प्लांट हैं यहाँ वहाँ और बहुत जगह पे। ये भी बहुत ही डार्क रेड कलर का है, तो जैसे ये कलर अभी और भी ज़्यादा बहुत खूबसूरत लगेगा। और ये मेरा मॉन्स्टेरा, इसमें भी कुछ गुलदाउदी की मैंने कटिंग लगा ली है। तो ये सारे जो मॉन्स्टेरा है तो आप देख रहे होंगे कि इसके जो है ना अभी बहुत ही अच्छे से ग्रोथ शुरू है और ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। जैसे मैंने कहा था कुछ तीन साढ़े तीन हज़ार में मैंने ये लिया था, लेकिन एक बार जो ग्रोथ करता है ना तो बिल्कुल मनी प्लांट की तरह ये बढ़ता है। तो अभी तो इसके बहुत सारे सेलर हैं, उनके पास से रेट कम हो गए हैं, लेकिन फिर भी वही कि गारंटी अगर हो तो पैसे भी जाए तो कुछ नहीं होता। और ये सारे दे, देखिए मुझे पर्सलिन के बारे में लोग पूछते हैं, तो अभी इनका ये हाल है क्योंकि डेढ़ महीने से ज़्यादा हो गई है और बारिश तो बस कंटिन्यूसली शुरू ही है। इस वजह से सारे जो प्लांट है ना अभी कुछ इस तरह से मेरे पर्सलिन तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। और यहाँ पे है सारे रोज़ सॉरी लोटस, तो एक ये फ्लावर खिला है, इनको भी खाद देनी थी और बारिश की वजह से देखिए यहाँ पे आना ही नहीं होता, ऊपर गार्डन में ही आना नहीं होता है। और जैसे ही छुट्टी होती है तो बस सैटरडे संडे तो पूछिए मत, बिल्कुल सुबह से बारिश होती है कि आज ही मैंने जैसे तैसे वीडियो लिया और बस झट से तभी उसके बाद ही बारिश आना शुरू हो गया है। तो जैसे मैं वीडियो में दिखाऊंगी तो आपको लगेगा ये देखिए फ्लावर कैसे गिरे हुए हैं, क्योंकि अभी इतनी ज़्यादा बारिश है और बारिश का जो पानी है उसका वेट ये सहन नहीं कर पा रहे हैं और इस वजह से ये सारे जो फ्लावर है ना अभी यहाँ वहाँ आपको लुढ़के हुए दिखेंगे। और ये सारे जो है अभी रेड निशिगंध जो मैंने आपको दिखाया था, तो अभी इनके कुछ फ्लावर फेड हो चुके हैं, लेकिन फिर भी रेड तो रेड ही है। और ये सबसे ज़्यादा मुझे एक अजूबा की तरह लगा, बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज़ हुई इनकी कलर देखकर। शुरुआत में तो बिल्कुल इनके वाइट जो बर्ड्स थी ना वो थी, लेकिन जब बाद में आ, कुछ तीन दिन के बाद जब मैं यहाँ पे आई और मैंने देखा कि रेड कलर के निशिगंधा ट्यूबरोज खिले हैं, तो बस मेरे तो खुशी का ठिकाना नहीं रहा और मेरे सारे पैसे वसूल हो गए। और उसी की तरह साथ ही साथ अभी खिल रहा है ये पिंक वाला। देखिए ये पिंक अभी समर में खिलेगा ना तो ये बहुत फेड होगा, लेकिन इस क्लाइमेट के हिसाब से ये अभी देखिए डार्क पिंक आपको पिंक दिखाई दे रहा है, नहीं तो बस दूसरे ही दिन। और ये भी पिंक ही है, ये डबल पेटल पिंक है और इससे बहुत सारे स्टिक अभी निकले हैं। तो एक एक करके ये जो फ्लावर के कलर है अभी खिल रहे हैं। और ये है पिंक वाला निशिगंधा सिंगल पेटल, तो इसके बल्ब्स भी मेरे पास मिल जाएंगे। और मेरे पास अभी मल्टी पेटल वाइट, पिंक और सिंगल पेटल है। और ये भी ना ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत फ्लावर है। रेड में भी ये तीसरा कलर होगा जो मेरे पास अभी खिलेगा। तो रेड में मेरे पास तीन कलर है, सिंगल वाला सिंड्रेला और डबल पेटल वाला एक लव है और एक चेरी, ऐसे तीन जो कलर है ना अभी मेरे पास है। और ये है मधु कामिनी, सॉरी मधुमालती, ये ड्वार्फ वाली वैरायटी है जो अभी फ्लावरिंग कर रही है। और उसके बाद पर्सलिन, सिर्फ इस पे फ्लावर आपको दिखाई देंगे, बाकी तो सारे मेरे ख़राब हो चुके हैं पानी की वजह से। अब इनको कितने प्लांट में शेड में रखूँगी, अब तो बस हाँ इनको हाल पे छोड़ दिया है। और ये पर्पल के कलर का जो मेरा बर्लेरिया है ना, कांटे कोरांटी जिसे कहते हैं, ये इतना बुशी हो चुका है और जिस पे फ्लावर आएंगे ना तो बस बस आप देखते ही रह जाएंगे। तो मैं क्या करती हूँ, देखिए इस तरह से इनके जो ऊपर वाले जो नोट्स हैं ना वो निकाल तोड़ देती हूँ, जिसे पिंचिंग कहते हैं, और इस वजह से मैं इसकी पिंचिंग करती रहती हूँ। और ये देखिए प्लांट कितना बुशी और कितना प्यारा और खूबसूरत लग रहा है, इसको देखकर ही इतना अच्छा लगता है ना। तो जैसे ही मुझे वक्त मिलता है ना तो बस इसकी पिंचिंग में शुरू कर देती हूँ हर एक प्लांट की, ताकि जब ये फ्लावरिंग करे ना तो इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग करेगा और बहुत ज़्यादा। बस इसके जो आप पिंचिंग किए हुए ना, अगर ये कहीं लगा भी देते हो ना इस बारिश में ये भी लग जाती है। और ये दूसरा वाला जो है ये पिंक है, बेबी पिंक कलर का बर्लेरिया है। ऐसे मेरे पास कुछ छः या सात कलर होंगे बर्लेरिया के। तो अभी देखिए इस पे इसकी भी मैं पिंचिंग करूँगी और ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ये फ्लावर देता है। तो जैसे इस पे फ्लावर आएंगे, अभी आ, साल में दो बार ये फ्लावरिंग करते हैं, जैसे कि समर में होता है और अभी विंटर में भी ये फ्लावरिंग करेंगे और बहुत ज़्यादा खूबसूरत फ्लावर इसके देख आ, आ, देखते हैं। जैसे कि हम देसी हमने देखा है येलो कलर में जो होते हैं जिसमें कांटे होते हैं, और ये जो कलर है ना इनमें कोई भी कांटे नहीं होते। और चलिए चलते हैं वाटर लिली की तरफ। तो ये है मेरा स्नोबॉल वाटर लिली। तो इसे मैंने डायरेक्ट पॉट में लगाया है, वो इतने ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग कर रहा है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए ये है जिसे कहते हैं महासोमबत, ये बड़ा सा बिग फ्लावर है और इसके पेटल जब खिल जाते हैं, और ये है आ, शायद सुप्रीम पिंक, सॉरी सनफायर है, सनफायर और बिल्कुल फायर की तरह दिखता है। उसके बाद ये किंग्स वुड है। कुछ अभी इसके नाम ना मुझे याद नहीं रहते क्योंकि मेरे पास बहुत सारी वैरायटी है जो मुझे कंफ्यूज कर देती है। और ये हमारा देसी वाला जो होता है ना, ये भी ट्रॉपिकल ही है जो बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। उसके बाद ये स्नोबॉल है, इसका पिंक कलर था कल, बेबी पिंक कलर, और आज बिल्कुल वाइट दिख रहा है। और उसके बाद ये कोलोराडो जो बिल्कुल आम वैरायटी है, लेकिन फ्लावर इसका देखिए पहली बार खिला है, जो मुझे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगा है और बहुत लोगों के पास रहता ये रहता है। और ये मुझे निधि नौटियाल जो यूट्यूबर है इन्होंने मुझे दिया था। इसके कुछ तीन चार कलर मुझे दिए थे। और उसके बाद ये देसी वाला जो पिंक है ना, तो ये ज़्यादा फ्लावरिंग करता है बाकी फ्लावर के हिसाब से। और ये स्नोबॉल जैसे मैंने अभी बताया कि इसका बेबी पिंक कलर था और दूसरे दिन ये वाइट कलर सा ही दिख रहा है मुझे, देखिए इस तरह से।
तो अभी इन पे फ्लावरिंग शुरू है और ये सारी जो है ना, ये मैंने जैसे बताया कि हार्डी वैरायटी है, जो कम फ्लावरिंग करते हैं, लेकिन इसका फ्लावर अगर आप देखेंगे ना तो बस और किसी फ्लावर की तरफ दिखेंगे ही ना। और ये दूसरा है, ये टाइगर वैरायटी है। हाँ, तो इसमें भी अभी कुछ आठवां फ्लावर होगा इस पे। ये कंटिन्यूसली फ्लावरिंग कर रहा है। एक साल तो इसने फ्लावरिंग नहीं की थी, इसे मैंने पिछले साल ही लगाया था, लेकिन इस साल का अभी ये आठवां फ्लावर होगा जो अभी इस पे लगा हुआ है और इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग कर रहा है। सच में मुझे पता नहीं था कि इतना ज़्यादा ये जो वैरायटी है ये फ्लावरिंग करती है। और इसे मैंने टेन इंची पॉट में लगाया है, टेन या बारह इंची पॉट में लगाया है, शायद बारह इंची होगा। तो बारह इंची पॉट में मैंने लगाया है, डायरेक्ट लगाया है, क्योंकि हार्डी के जो ट्यूबर होते हैं ना वो बहुत बिग साइज़ होते हैं, तो इसको बड़ा ही पॉट देना पड़ता है। तो इसे मैंने खड़ा जो होता है ना बिल्कुल वो वाला जो बारह इंची पॉट है इसमें मैंने ये लगाया है। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे ना, देखिए कितने सारे पत्ते हैं और इसके पत्तों पर ना ब्लैक ब्लैक से डॉट है, जिससे पता चल जाता है ये कुछ अलग वैरायटी है करके। और अभी तो कुछ इस तरह से अभी मेरा जो पूरा गार्डन है इस तरह से दिख रहा है, जिस पे लोटस भी है, वाटर लिली भी है। और गुलाब का हाल तो पूछिए ही मत, बहुत ज़्यादा पानी हो के होने के कारण देखिए अभी इनका हाल कुछ ऐसा है, फ्लावर भी अच्छे नहीं आ रहे हैं। और सच में बताती हूँ ना, इनकी केयर के बारे में, केयर करना तो चाहती हूँ, करती भी हूँ, लेकिन पता नहीं रिज़ल्ट अच्छा नहीं मिल रहा है। और पत्ते तो अभी नए-नए दिख रहे हैं और इन पे कुछ एक दो जो स्प्रे होते हैं ना इंसेक्टिसाइड के, वो भी मुझे पता करना है, लाना है मार्केट से, उसके बाद ही कुछ कह पाऊँगी। और चलिए पास से दिखाती हूँ कैलेडियम, जिनको अभी मैंने अच्छे से सेट किया है, जैसे मैंने लकड़ियों का सपोर्ट दिया है। और ये देखिए ये बिग साइज़ के जो है ना, ये दिखाती हूँ आपको। तो इतना बुशी हो चुका है, सिर्फ एक ही के प्लांट ही मैंने सेलर से परचेज़ किए थे। और उसके बाद तो जिनको भी चाहिए ना, मैं कैटलॉग लिंक में अपने जो ऑनलाइन बिजनेस का जो लिंक है वो शेयर कर दूंगी, जहां से कैलेडियम हो या और कुछ भी रेन लिली के जो बल्ब हो वो आप मंगवा सकते हैं। और कैलेडियम के प्लांट ही मिलेंगे आपको, तो वो भी आप परचेज परचेस कर सकते हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बार चेक कर लीजिएगा, आपको ये कैलेडियम जो है वो मिल जाएंगे। तो जो भी अवेलेबल होते हैं वो जो वैरायटी मैं अपने पिक में लगा देती हूँ जो अवेलेबल होते हैं। और यहाँ पे देखिए ये सारे अभी आ, मेरे पिछले साल के प्लांट हैं और कुछ इस साल के प्लांट हैं। इस तरीके से ना कैलेडियम का कलेक्शन तो बहुत ही ज़्यादा मेरे पास अब बढ़ गया है। तो इनको वही बारिश के कारण कुछ काम नहीं हो रहे हैं, लेकिन फिर भी जैसे जैसे वक्त मिलता है थोड़ा बहुत भी तो कुछ ना कुछ काम करती हूँ, लेकिन कुछ भी काम नहीं हो पाता है क्योंकि मेरा गार्डन ही इतना बड़ा है। फिर भी यहाँ पे कुछ रख दिए हैं जो देसी वाले कैलेडियम थे वो भी मैंने यहाँ पे रख दिए हैं। और यहाँ पे बर्लियरी के कुछ चार कलर है और यहाँ पे लगे हुए हैं कुछ गुलदाउदी मदर प्लांट जो है उनकी मैंने कटिंग लगा दी थी। तो यहाँ पे बालकनी में जो एंड इसे क्या कहते हैं, फिलोडेंड्रम वेरीगेटेड वाला और ये सिंपल वाला जो बहुत ही आम है और ये वेरीगेटेड वाला, तो ऐसे ये दो प्लांट अब मेरे पास हो चुके हैं। और उसके बाद यहाँ पे कैक्टस बारिश से बचाने के लिए मैंने यहाँ पे रख दिए हैं, क्योंकि बारिश के कारण बहुत सारे कैक्टस मेरे ख़राब हो चुके थे, बिग बिग साइज के जो थे ना वो। और ये देखिए ये कुछ हैंगिंग में लगाया है, इसे कुछ क्या कहते हैं, इसे सीडम ग्रास कहते हैं शायद, मुझे इनका नाम नहीं पता। और ये इतना बुशी हो चुके हैं, इन पे इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करना होगा, नहीं तो मिलीबग्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। और कुछ मैंने इसमें लगा दिया था, तो एक मेरे यहाँ जो गार्डन देखने आए थे ना, देखिए यहाँ से उन्होंने निकाल लिए कुछ प्लांट। तो भी ऐसे जब ख़राब होते हैं ना वो झट से निकाल लीजिए, नहीं तो बाकी प्लांट ये ख़राब करते जाएंगे। और ये भी देखिए सीडम की ही एक वैरायटी है जो अलग है। तो यहाँ से ये कुछ अभी ये जिसे हुरेनिया कहते हैं, ये चॉकलेटी कलर का फ्लावर है। और यहाँ पे देखिए ये कुछ सकुलेंट है मेरे पास। तो इस तरीके से अब इसको बारिश को, ये देखिए कैक्टस भी यहाँ पे मैं ले आई हूँ। और ये भी हुरेनिया की एक चॉकलेटी कलर की जो वैरायटी है ना, मैंने इसकी कटिंग लगा दी थी इसमें और ये सारी लग चुकी हैं। और कुछ हैंगिंग में भी मैंने लगा दिए हैं। उसके बाद ये है एग्लोनिमा जिसकी मैंने कटिंग लगा दी थी। और ऐसा कुछ बिखरा हुआ अभी गार्डन है, बस और क्या कहूँ, कुछ काम तो हो नहीं पा रहा, बस आती हूँ देखती हूँ। और ये कुछ कटिंग मैंने लगा दी थी सकुलेंट की, ये भी हैंगिंग में मुझे लगानी पड़ेगी शायद। और इस तरीके से अभी कुछ रखा हुआ है गार्डन। और ये एग्लोनिमा जो अभी आपको दिखाई दे रहे हैं, उसके बाद जो भी ऐसे घास फूस जो निकलती है ना, वो हमेशा निकालते रहना चाहिए पॉट से। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये जेड प्लांट है, देखिए इसमें भी जाले लग गए हैं, ज़रा ध्यान नहीं दिया तो प्लांट की कुछ ऐसी हालत हो जाती है। और इसको क्या कहते हैं, देखिए फिर भी मुझे नाम अभी भूल गई। तो ये इसका पिछली बार देखा था तो डार्क पिंक था और अभी देखिए इसका शेड बदल गया है। और इसमें अगर आप देखेंगे ना, इसमें फ़िश है। तो मेरा जो मेरे यहाँ जो अमरावती में सब्सक्राइबर रहते हैं ना, एक छोटा बच्चा है जो टेंथ क्लास में है, तो उसने मुझे ये सारी फ़िश ला के दी थी। तो ये कुछ बहुत ही कलरफुल और बहुत खूबसूरत है ये, जिसका नाम टापू है, जिनका सरनेम टापू है। तो इन्होंने मुझे ये सारी फ़िश ला के दी थी। और ये देखिए यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं ना, बिल्कुल छोटी-छोटी है। उन्होंने कहा था कि जब बाद में और भी ज़्यादा बड़ी कुछ मिल जाएंगी तो वो मैं आपके ला आपको ला के दूँगा। मेरे पास तो मेरे सारे पॉट में गप्पी फ़िश ही है, लेकिन ये जो अलग पॉट था ना, इसी में मैंने ये सारी रख दी है। कुछ सात आठ फ़िश थी और पहले से ज़्यादा अभी मुझे इनकी साइज़ जो है ना कुछ बड़ी दिख रही है अभी। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नई वीडियो।